Hello my dear students, welcome to B L online classes. Students, आज हम बात कर रहे हैं जो क्लास इलेवेंथ की इंग्लिश की बुक है स्नैपशॉट्स। स्नैपशॉट्स स्नैपशॉट्स का जो क्या है फर्स्ट लेसन है, जिसका नाम है the summer of the beautiful white horse. कौन सा? The summer of the beautiful white horse, जो लिखा गया है विलियम सरोयन के द्वारा। हम इस लेसन को पढ़ेंगे। पहले इसमें देखते हैं कि इस लेसन के अंदर क्या है। तो इसमें क्या है कि अर्मेनिया के रहने वाले दो कजन्स का, दो भाइयों की बात की जाती है, जो किसी ऐसी जनजाति से विशेष संबंध रखते हैं जो अपनी क्या है, अपनी विश्वास पत्र या अपने मतलब वफादारी के लिए जाने जाते हैं। तो स्टूडेंट्स, हम रीड करते हैं स्टोरी को। अब इसमें देखिए, this story is about, इसमें हम देखें this story is about two poor Armenian boys, मतलब अर्मानिया के दो लड़कों की, who belong to a tribe, tribe मतलब जनजाति से, हुज हॉलमार्क मतलब उनकी पहचान है ट्रस्ट एंड ऑनेस्टी, विश्वास और ईमानदारी उनकी पहचान है। One day back there in the god old good old days when I was nine and the world was full of every imaginable kind of magnificence. अब इसमें देखो I was nine कि जब मैं नौ दिन नौ वर्ष का था। यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि उन दिनों की बात है कि जब मैं क्या हूँ, नौ दिनों का था, सॉरी नौ वर्ष का था, और दुनिया मेरे लिए क्या है, कल्पना करने वाली ही थी, इमेजिनेबल थी। And life was still a delightful and mysterious dream. ज़िंदगी में क्या है, डिलाइटफुल क्या होता है, आनंद वाला, आनंदप्रद समझो या आनंद वाला कोई सपना था, और रहस्य में मेरी ज़िंदगी में रहस्य भी बहुत था। My cousin मुराद, मेरे कज़न का क्या नाम है, Murad, who was considered crazy by everybody who knew him except me. और जिसको हर कोई, मेरे भाई मुराद को हर कोई क्या कहता था, क्रेजी कहता था। अब क्रेजी क्या समझेंगे उसको, क्रेजी होता है उन्माद रहना किसी चीज़ का, मतलब पागलपन रहना किसी भी चीज़ का, वैसे पागल नहीं, दिमाग से पागल, किसी चीज़ के पीछे पागल होने वाला उन्मादी। लेकिन कि जितना मैं अच्छे से जानता था उतना उसको कोई भी नहीं जानता था। फिर नेक्स्ट देखो, came to my house at four in the morning and woke me up tapping on the window of my room. एक बार क्या है कि वो मेरे घर में चार बजे आया सुबह मॉर्निंग में, वॉक मी अप मेरे को जगाया उसने, विंडो पर टैप करते हुए, लगातार हाथ मारते हुए विंडो पे, थपथपाते हुए खिड़की को। आराम ही सैड, मेरा नाम क्या है इसमें क्या है, जो लेखक है उसका नाम क्या बताया गया यहाँ से पता चला है आराम। और फिर वो उसका भाई है जो चचेरा भाई है उसका, वो आवाज़ लगाता है, कहता है Aram. I jumped out of the bed and looked out the window, out of the window. मैं बेड से कूदा और विंडो की तरफ बाहर देखा। I could not believe what I saw, मैं देख विश्वास नहीं कर पाया कि मैंने क्या देखा। It was not morning yet, ये मॉर्निंग नहीं थी, बट it was summer, मतलब ये गर्मी थी। And with day break not many minutes around the corner of the world it was light enough for me to know I was not dreaming. देखिए कि अब तक क्या यह सुबह नहीं थी, गर्मी का मौसम था और चारों तरफ मतलब जो दुनिया के कोने कोने में है शीघ्र ही दिन निकल निकलने वाला था। इसमें क्या ना डे ब्रेक है, मतलब दिन निकलने वाला था, ज़्यादा टाइम नहीं था दिन निकलने में, मतलब अभी पूरी सुबह नहीं हुई थी। पर इसमें देखिए corner of the world it was light enough, मतलब प्रकाश भी पर्याप्त था, पूरा था। For me to know it was I was not dreaming, कि मतलब प्रकाश बिल्कुल अंधेरा भी नहीं था कि मुझे समझना आए, मैं समझ भी सकता था कि मैं कोई सपना नहीं ले रहा था। My cousin मुराद, कि अब उसके कज़न का क्या नाम बताया गया, मुराद है, जो कज़न का नाम है Murad. Was sitting on a beautiful white horse, वो एक बहुत ही सुंदर सफ़ेद घोड़े पे बैठा हुआ था। I stuck my head out of the window, और मैंने खिड़की से अपना सिर बाहर निकाला। एंड रब्ड माई आइज़, और मैंने क्या किया, अपनी आंखें मली, मतलब अपनी आंखों को रब किया। Yes he said in Armenian, और उसने मतलब अर्मेनियन मतलब अर्मानिया की भाषा में कुछ ना कुछ बोला मेरे को। कहते हैं हाँ it is a horse, ये एक घोड़ा है। You are not dreaming, आप सपना नहीं ले रहे हो। Make it quick if you want to ride, कि यदि आप इसकी यात्रा करना चाहते हो तो क्विकली मतलब जल्दी से आ जाओ। I knew my cousin Murad enjoyed being alive more than anybody else who had ever fallen into the world by mistake, but this was more than ever even I could believe. कि मुझे पता था, मैं जानता था अच्छे से कि जो मेरा चचेरा भाई ये मुराद है, उसने अन्य लोगों से ज़्यादा जीवन का आनंद लेता है। देखो enjoyed being alive more than anybody, मतलब जो दूसरे लोगों से ज़्यादा ज़िंदगी का आनंद ले रहा है वो, और कि वो क्या है दुनिया में ही इसी गलती से पैदा हुआ है, वो तो किसी और दुनिया के लिए था, ऐसा लग रहा है जैसे वर्ल्ड बाई मिस्टेक आ गया ना। But this was more than even I could believe, लेकिन जितना मैं विश्वास कर सकता इसने तो उससे भी बड़ा काम किया, मतलब ये जो घोड़ा लेके आया था। In the first place my earliest memories had been memories of horses and my first longings had been longings to ride. कि देखो मेरी अर्लीस्ट मेमोरीज थी, मेमोरीज थी जो पहले की मेमोरीज थी वो घोड़ों की यादें ही थी, मतलब घोड़ों की ही मेमोरीज थी। और मेरी सबसे पहली इच्छा भी क्या थी, राइड करना। लॉन्ग होती है इच्छा, लॉन्गिंग इच्छा, राइड मतलब घुड़सवारी करना ही मेरी इच्छा थी। This was the wonderful part, यह बहुत ही आश्चर्यजनक, बहुत ही सुंदर, अद्भुत भाग था। इन द सेकंड प्लेस, दूसरी बार, we were poor, और दूसरी जगह देखें तो हम गरीब थे। This was the part that would not permit me to believe what I saw, और यही कारण है हमारी गरीबी ही ऐसी चीज़ थी कि जो मैं देख रहा था उसके ऊपर विश्वास नहीं मुझे करने दे रही थी, क्योंकि घोड़ा हमारे बस की बात नहीं थी। We are poor, हम गरीब थे। We had no money, हमारे पास कोई पैसा नहीं था। Our whole tribe was poverty stricken, poverty निर्धनता, गरीबी, कि हमारी जो पूरी की पूरी ट्राइब थी, पूरी की पूरी ट्राइब मतलब जनजाति थी, वो क्या गरीबी से पीड़ित थी।
Every branch of the Garoghlanian family was living in the most amazing and comical poverty in the world. Garoghlanian, Garoghlanian मतलब गैरोलियन बोल रहे हैं, सॉरी इसको गैरोलियन नहीं, गैरोलियन का जो प्रत्येक परिवार है या फिर जो भी सदस्य है परिवार का, वो दुनिया की सबसे ज़्यादा गरीबी महसूस कर रहा था, सबसे ज़्यादा गरीबी में जीवन यापन कर रहा था। फिर भी क्या है, वो खुश था, दुखी नहीं था। Nobody could understand where we ever got money enough to keep us with food or in our bellies. और कोई भी नहीं जानता था कि हमारी बेलीज के लिए, हमारे पेटों के लिए, हमारे पेट के लिए हम पर्याप्त जो मनी है, पैसा है, भोजन के लिए कहाँ से लेके आ रहे थे, पैसा है, भोजन है, जो भी। Not even the old man of the family. और इसमें यह भी देखने वाली बात है कि हम पैसा कहाँ से प्राप्त कर रहे थे किसी को नहीं पता था। और सबसे बड़ी बात कि हम क्या है, हमारी ईमानदारी के लिए प्रसिद्ध थे, हमारे जो पूर्वज थे वो भी नहीं समझ पा रहे थे इस चीज़ को। Most important of all, we were famous for our honesty. ये लाइन आएगी इसमें कि हम हमारी ऑनेस्टी के लिए फेमस थे। We had been famous for our honesty for some time, something like eleven centuries. लगभग पिछली ग्यारह शताब्दियों से हम हमारी ऑनेस्टी के लिए फेमस थे। Even when we had been the wealthiest family in what we like to think was the world. और अब इसमें देखिए कि जैसे ही हम उस दुनिया में सबसे ज़्यादा अमीर थे, क्यों थे? क्योंकि हम हमारी ईमानदारी के कारण ही अमीर थे। We were proud first, हमें हमारे पर गर्व था। ऑनेस्ट नेक्स्ट, कारण क्या था कि ऑनेस्टी के कारण। And after that we believed in right and wrong, और फिर ही हम विश्वास करते थे गलत और सही में। पहले हम ईमानदार होते थे, मतलब ईमानदारी सबसे पहले रखनी है, गलत सही बाद में देखना। None of us would take advantage of anybody in the world, let alone steal. अब इसमें देखिए हमारे में से कोई भी व्यक्ति दूसरे का फ़ायदा नहीं उठा सकता था। चोरी करनी तो बहुत दूर की बात थी, स्टील होता ना कुछ चुराना, दूसरे का फ़ायदा भी नहीं हम तो उठा सकते थे। कॉन्सिक्वेंटली, कॉन्सिक्वेंटली होता है कि इसके रिजल्ट के टाइप में, परिणाम स्वरूप। एवन कॉन्सिक्वेंटली होता है परिणाम स्वरूप। Even though I could see the horse, कि जैसे मैं घोड़ा देख सकता था, सो मैग्निफिसेंट। मैग्निफिसेंट का अर्थ क्या हो जाएगा कि इसमें है कि बहुत ही शानदार था। मैग्निफिसेंट होता है बहुत शानदार। Even though I could smell it, कि हाँ मैं उसकी गंध भी ले सकता था, सूंघ सकता था उसको, स्मेल ले सकता था मैं उसकी। सो लवली, बहुत ही बहुत ही लवली थी वो भी। Even though I could hear it breathing, so exciting, मतलब मैं उसकी ब्रीथिंग मतलब सांस लेते हुए सुन रहा था। एक्साइटिंग क्या होता है? उत्तेजक, बहुत ही उत्तेजनापूर्ण थी, उत्तेजक थी। I could not believe the horse had anything to do with my cousin Murad और विद मी और with any of the other members of our family. और मुझे विश्वास नहीं हो रहा था, मैं समझ नहीं सकता था कि ये इस घोड़े का मेरे भाई, चचेरा भाई है जो मुराद है, हमारे परिवार के अन्य सदस्य है, मैं इन सभी से कोई भी संबंध भी नहीं था इस घोड़े का।
Asleep or awake because I knew my cousin Murad could not have bought the horse, because मुझे पता था चाहे मैं सोया हुआ हूँ जागता हूँ किसी भी हालत में, मतलब इसका मतलब असलीप और अवेक मतलब किसी भी हालत में, कि मैं इतना जानता था कि जो मुराद है वो उसको खरीद तो नहीं सकेगा। And if he could not have bought it he must have stolen it, कि इतना तो श्योर है यदि उसने इस घोड़े को नहीं खरीदा तो उसने उसको स्टोलन किया होगा, मतलब इसकी चोरी करके लेके आया होगा कहीं से इसको। And I refuse to believe he had stolen it, फिर मैंने रिफ्यूज़ मतलब मना कर दिया विश्वास करने के लिए कि उसने चोरी की होगी, क्योंकि मैं इस बात पे भी विश्वास नहीं कर सकता था कि वो चोरी कर सकता है। No member of Garolian family could be a thief. क्यों मैंने मना कर दिया विश्वास करने से? क्योंकि गैरोलियन फैमिली का कोई भी आदमी चोर नहीं हो सकता था। I stared first at my cousin, मैंने पहले टकटकी लगा के घूरते हुए मेरे कज़न की तरफ देखा, and then at, at the horse, और फिर घोड़े की तरफ देखा। There was a pious stillness and humour in each of them which on the one hand delighted me and on the other frightened me. अब इसमें देखिए कि उन दोनों की आँखों में एक ही पवित्र सी शांति और विनोद था, मतलब पीएस होता है ना अपने को बोले अच्छा सा या पवित्र था। और अब इसमें देखिए हमर, हमर क्या होता है, मतलब एक संतुष्टि होना, मतलब खुश होना अंदर से ही बंदा। In each them which the hand delighted me and on the other frightened me. और अब इसमें देखिए कि एक साइड तो उसने क्या किया, मेरे को बहुत आनंदित भी किया, ऑन the one hand मतलब एक साइड तो आनंदित भी किया कि इतना अच्छा घोड़ा लेके कितना सुंदर है, और एक साइड मुझे फ्राइटेड मतलब डरा भी रहा था कि कहीं चोरी करके तो नहीं ले आया, मुझे इस बात का डर भी था। Murad, I said, where did you steal this horse, कि आपने ये हॉर्स कहाँ से स्टील किया है, कहाँ से चुराया है। Leap out of the window he said, if you want to ride. अब देखो कि फिर उसने कहा कि यदि आप घुड़सवारी करना चाहते हो तो लीप, लीप होता है ना कूदना, कि खिड़की से बाहर कूदाओ। It was true then, फिर ये सही बात थी। He had stolen the horse, और यही कारण था शायद उसने घोड़ा चुराया था, इसलिए कह रहा है जल्दी से आ जाओ सवारी करनी है तो। There was no question about it, उसके बारे में कोई क्वेश्चन नहीं था। He had come to invite me to ride और not as I chose. और वही देखिए कि वो मुझे आमंत्रित करने आया था, इनवाइट करने आया था कि राइड करनी है या नहीं करनी, लेकिन आगे इच्छा मेरी थी कि मैं करूं या ना करूं। नेक्स्ट देखिए, well it seem to me stealing a horse for a ride was not the same thing as stealing something else. कि फिर देखिए कि मेरे लिए कुछ और चीज़ चोरी करना और घोड़ा सवारी करने के लिए चोरी करना, ये सत्य बात नहीं थी, एक जैसी बात नहीं थी, ये तो बिल्कुल अलग था।
सच एज मनी, मतलब पैसा चोरी करना, घोड़ा सिर्फ सवारी के लिए चोरी करना, बहुत डिफरेंस था इसमें। फॉर ऑल I knew, कि जितना मैं जानता था, maybe it was not stealing at all, ये कोई स्टीलिंग नहीं थी, ये कोई चोरी नहीं थी। If you are crazy about, कि यदि आप क्या हो, क्रेजी हो, उन्मादी हो, यदि आप घोड़ों के बारे में क्रेजी हो, उन्मादी हो, जितने कि मैं और मेरा जो कज़न है मुराद थे, it was not stealing, तो हम इसको चोरी करना नहीं कह सकते थे कि सिर्फ अपना इच्छा पूरी करने, अपनी खुशी के लिए वो घोड़ा लेके आए थे। It would not become stealing until we offer to sell the horse, तो जब तक हम इस घोड़े को ना बेचें तो हम इसे चोरी करना नहीं मान सकते थे। Which of course I knew the would he we would never do, और जो मैं अवश्य ही जानता था कि हम ऐसा नहीं कर सकेंगे, हम चोरी नहीं कर सकेंगे। Let me put on some clothes I said, कि मुझे कुछ कपड़े पहने दो, मैंने बोला। All right he said but hurry, वो कहते हैं हाँ ठीक है, बट क्या करो, हरी करो, जल्दी जल्दी करो। I leaped into my clothes, कि मैंने जल्दी से अपने कपड़े पहन लिए। I jump down to the yard from the window and leaped up on to the horse behind my cousin Murad. मैं जल्दी से खिड़की से बाहर यार्ड में, यार्ड के हैं आंगन, यार्ड आंगन, आंगन में छलांग लगाई, कूदा खिड़की में से होता हुआ। Leaped up on to the horse behind my cousin Murad, और मैं अपने कज़न मुराद के पीछे घोड़े पे चढ़ गया। That year we lived at the edge of town, edge होता है किनारा, हम टाउन के बिल्कुल किनारे में रहते थे उस साल। ऑन वॉलनट एवेन्यू, कौन सी जगह पे, जिसका नाम था Walnut Avenue. Okay, behind our house was the country, और हमारे घर के पीछे पूरा देश था या पूरी कंट्री थी, जिसे हम बोलें कि मतलब कंट्री यहाँ पे देश को नहीं बोल रहे क्योंकि गरीब लड़के हैं तो उनका देश उनका गांव ही है, जिसका नाम था विनयार्ड्स। और अब इसमें बता रखा है पूरा गांव था और गांव के पीछे vineyards, orchards, irrigation ditch and country roads. Country road मतलब वहाँ पे सड़कें थी, कुछ अंगूर की बेलें थी और कुछ ऑर्चर्ड। ऑर्चर्ड क्या होते हैं, जो फलों के बगीचे वगैरह होते हैं। Irrigation ditch, irrigation ditch, ditch खाई को बोलते हैं, इरिगेशन सिंचाई होती है, इरिगेशन ध्यान रखना सिंचाई को बोलते हैं। सिंचाई के लिए खाड़ियाँ बनाई जाती है, खाले बनाए जाते हैं, वो थे कुछ। In less than three minutes, तीन मिनट से कम समय में we were on Olive Avenue, और हम तीन मिनट से भी कम समय में ऑलिव एवेन्यू पर पहुंच चुके थे। And then the horse began to trot, और अब देखिए ट्रॉट, ट्रॉट क्या होता है, लगातार सरपट चलना बोलते हैं, जैसे मतलब एक स्पीड में लगातार दौड़ता ही दौड़ता जाए। और घोड़ा क्या था, सरपट चलना, एक स्पीड में चलना शुरू कर दिया था उसने। The air was new and lovely to breathe, और हवा हमें वो नई नई और सांस लेने के लिए बहुत ही सुंदर लग रही थी।
The feel of the horse running was wonderful, मतलब उस घोड़े की जो स्पीड थी दौड़ना, उसको महसूस करना ही मेरे लिए आश्चर्यजनक था, बहुत ही शानदार अद्भुत था। My cousin Murad who was considered one of the craziest member of our family began to sing. और मेरा जो कज़न था, कौन है मुराद, हमारे मेंबर्स के फैमिली मेंबर्स थे उनमें सबसे उन्मादी था वो, उसने गीत गाना शुरू कर दिया। I mean he began to roar. और मेरा मतलब क्या है, गीत गाना। गीत गाना मतलब मधुर नहीं गा रहा, वो ठहाके मार रहा था जोर जोर से, दहाड़ दहाड़ के कोई गीत गा रहा था। तो स्टूडेंट्स आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, यहाँ से, कहाँ से, यहाँ से। ओके, तो स्टूडेंट्स तब तक गुड बाय।